नमस्कार श्रोताओं, आज हम आपसे प्रारंभिक शिक्षा के प्रशासन और प्रबंधन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। मैं डॉक्टर गौरव सिंह, शिक्षा विद्यापीठ इग्नू से आपके समक्ष हूँ और मैं ये प्रयास करूँगा कि प्रारंभिक शिक्षा के प्रशासन और प्रबंधन से जुड़े जो वर्तमान मुद्दे, चुनौतियाँ हैं, उनकी स्पष्ट रूप से समझ विकसित करने में आपकी मदद कर पाऊँ। भारत में वर्तमान में जो प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली चल रही है, उससे जुड़ी कुछ प्रमुख चुनौतियों में से पहली प्रमुख चुनौती है शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लक्ष्य को प्राप्त करना और 1 अप्रैल 2010 से जो भारत में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू हुआ, उस अधिनियम के समस्त प्रावधानों का अनुपालन सुनिश्चित कर पाना। दूसरी बड़ी चुनौती प्रारंभिक शिक्षा के समक्ष है, जो केंद्र द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, वह वित्त राज्यों के माध्यम से स्थानीय निकायों तक पहुँचता है, उसका सही से सदुपयोग हो, इसके लिए केंद्र, राज्य और स्थानीय निकायों के बीच एक तारतम्यता, एक संबंध और एक सततता स्थापित हो। तीसरी बड़ी चुनौती भारत की प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली में शिक्षकों की नियुक्ति, उनकी व्यवस्था करना और उनका प्रशिक्षण उनका प्रशिक्षण सेवा पूर्व और साथ ही सेवाकालीन रूप से। आप सब जानते हैं कि भारत के प्राथमिक विद्यालयों में और प्रारंभिक विद्यालयों में विद्यालय शिक्षा समितियों की स्थापना की परिकल्पना शिक्षा के अधिकार अधिनियम में की गई है। तो वे विद्यालय शिक्षा समितियाँ ठीक प्रकार से स्थापित हों, उनका उचित प्रकार संचालन हो, ये भी एक प्रमुख चुनौती है। ऐसी ही चुनौतियों में एक बड़ी चुनौती है जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम में एक कार्य सौंपा गया है विद्यालय शिक्षा समितियों को विद्यालय विकास योजनाओं के निर्माण का। तो विद्यालय शिक्षा समितियाँ उन विद्यालय विकास योजनाओं का निर्माण कर पाएँ और उनका क्रियान्वयन हो पाए, ये सारी प्रमुख चुनौतियाँ हैं जो वर्तमान में भारत में प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में देखी जा सकती हैं। यदि हम प्रशासनिक मुद्दों की बात करें तो भारत में प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में जो पहला प्रशासनिक मुद्दा है वह पदानुक्रम अर्थात हायरार्की और विकेंद्रीकरण अर्थात डिसेंट्रलाइजेशन से जुड़ा है। ये देखा गया है कि भारत में शिक्षा संबंधी नीतियों का निर्धारण ऊपर से नीचे की ओर होता है, जिसको हम टॉप टू डाउन अप्रोच कहते हैं। केंद्र और राज्यों में अधिकांशतः सचिव, निदेशक आयुक्त या परियोजना निदेशक जैसे पदों पर बैठे व्यक्ति नीति निर्धारण करते हैं और विद्यालय की संरचना में, पाठ्यचर्या अंतरण में, बालकों के मूल्यांकन में इन नीतियों के क्रियान्वयन की भूमिका शिक्षकों की होती है। तो कई बार शिक्षकों को ऐसा लगता था कि शिक्षकों की भूमिका मात्र क्रियान्वयन की है और योजना निर्धारण में उनकी कोई भूमिका नहीं है। इसके समाधान के रूप में यदि हम, मैंने जिन चुनौतियों और जिन समस्याओं की बात की, यदि आप शिक्षा के अधिकार अधिनियम को इन चुनौतियों के संदर्भ में देखेंगे तो आप पाएँगे कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम में पदानुक्रम और विकेंद्रीकरण को लेकर कई समाधान सुझाए गए हैं। जैसे प्लानिंग में, नियोजन में नीचे से ऊपर की ओर जाने का उपागम, बॉटम टू टॉप अप, क्योंकि आपको पता है वहाँ पर विद्यालय प्रबंधन समिति की व्यवस्था की गई है। विद्यालय प्रबंधन समिति की नियोजन में भूमिका है, उसको विद्यालय विकास की योजनाएँ बनानी है, उन योजनाओं को जिलों को देना है, जिलों को अपनी योजनाएँ और आवश्यकताएँ राज्यों को बतानी है, राज्यों को उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए केंद्र से अनुदान लेने हैं। तो एक तो नियोजन में नीचे से ऊपर की जब भूमिका आई तो शिक्षकों का महत्व बढ़ जाता है। दूसरा इसका समाधान है शैक्षिक नियोजन अर्थात एजुकेशनल प्लानिंग में सबकी भागीदारी। सबकी भागीदारी का अर्थ न केवल शिक्षकों की भागीदारी, न केवल प्रधानाचार्य की भागीदारी, न केवल ग्राम के प्रबुद्ध जनों की भागीदारी, वरन उसके साथ साथ बच्चों के माता पिता और अभिभावकों की भागीदारी भी। साथ ही इसकी जो तीसरा समाधान है वह है इन योजनाओं में स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार लचीलापन लाना। हम सब जानते हैं कि जब नीतियाँ ऊपर से बनती हैं और वे नीचे की ओर प्रवाहित होती हैं तो उनमें संभवतः लचीलापन कम होता है। परंतु शिक्षा का अधिकार अधिनियम ऐसी नीतियों और ऐसी योजनाओं पर बल देता है जिसमें स्थानीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए लचीलेपन का पर्याप्त अवसर उपलब्ध हो। आप ये भी जानते हैं कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम में संस्थानिक स्थितियों के अनुसार बदलावों की वकालत भी की गई है। साथ ही प्रशासनिक मुद्दों के समाधान के लिए हम नियोजन और वित्त का जिला स्तर तक विकेंद्रीकरण कर सकते हैं। अर्थात जो वित्तीय प्रबंधन राज्य स्तर या ऊपर के स्तर पर होता है, उसकी बजाय वित्त का प्रबंधन और वित्त की प्लानिंग, फाइनेंशियल प्लानिंग और फाइनेंशियल डिप्लॉयमेंट वो जिला स्तर पर हो। साथ ही स्थानीय निकायों को स्वायत्तता प्रदान की जाए शैक्षिक निर्णयों के लिए। हमारे जो संकुल और खंड संसाधन केंद्र हैं, जिनको हम सीआरसी और बीआरसी के नाम से जानते हैं, उनको सक्षम बनाया जाए ताकि वो संसाधन प्रदान करने में, और सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रदान करने में दोनों तरह की भूमिकाएँ बेहतर ढंग से निभा सकें। नियोजन और क्रियान्वयन में माता पिता और स्थानीय लोगों की भागीदारी एक महत्वपूर्ण समाधान हो सकता है। इसके साथ ही प्रशासनिक मुद्दे कुछ और हैं जिन पर चर्चा कर लेना प्रासंगिक है। जैसे प्राथमिक शिक्षा के लिए जिम्मेदार जो स्थानीय इकाइयाँ हैं, उनको वित्त की व्यवस्था कैसी है, वो उसका व्यय किस प्रकार कर रहे हैं और केंद्र सरकार उनको किन मदों में सहायता दे रही है, क्या उसमें तारतम्यता है या नहीं है, ये एक बड़ा प्रशासनिक मुद्दा है। इसको हम कह सकते हैं कि जो अनुदानित धनराशि विद्यालयों को प्राप्त होती है, वो उसका सदुपयोग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसकी जाँच करना ये एक बड़ा मुद्दा है। अगला विषय है स्थानीय निकायों की विद्यालयों की वित्तीय सक्षमता लाने में भूमिका। ये माना जाता है कि विद्यालयों को स्थानीय स्तर पर वित्त के विभिन्न स्रोत ढूँढने चाहिए और इन स्रोतों से अपनी दैनिक आवश्यकताओं, अपनी शैक्षिक आवश्यकताओं की पूर्ति के प्रयास करने चाहिए। तो स्थानीय निकाय उनको सक्षम बनाने में क्या भूमिका निभा सकते हैं, ये एक मुद्दा है। एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है, स्थानीय निकायों द्वारा जो वित्तीय प्रबंधन होता है, उस प्रबंधन का लेखा जोखा, उसकी ऑडिटिंग ठीक से की जा रही है कि नहीं की जा रही है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक मुद्दा है। प्रारंभिक शिक्षक होने के नाते आपको इन मुद्दों की जानकारी होनी परम आवश्यक है। अगला विषय जो प्रबंधन से जुड़ा है वह है शिक्षकों की नियुक्ति का। जब हम शिक्षकों की नियुक्ति की बात करते हैं तब इसमें चार बिंदु बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला, शिक्षकों की नियुक्ति हेतु योग्यता का निर्धारण, शिक्षकों की गुणवत्ता सुनिश्चित करना, शिक्षकों का प्रशिक्षण और विद्यालय में शिक्षकों की तैनाती। यदि आप इसमें से प्रत्येक का अध्ययन करेंगे और इसकी तुलना करेंगे जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम में तमाम प्रावधान किए गए हैं उनके साथ, तो समाधान आपको मिलेगा। जहाँ तक शिक्षकों की नियुक्ति हेतु योग्यता के निर्धारण का प्रश्न है, शिक्षा के अधिकार अधिनियम में ये जिम्मेदारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अर्थात एनसीटीई को दी गई और एनसीटीई ने प्राथमिक स्तर, प्रारंभिक स्तर और माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक स्तर पर शिक्षकों की न्यूनतम शैक्षिक और प्रशिक्षण योग्यताएँ क्या होनी चाहिए, इसके विषय में स्पष्ट दिशा निर्देश दिए। शिक्षकों की गुणवत्ता, जो शिक्षक नियुक्त हो रहे हैं वे गुणी शिक्षक हैं, वे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इसकी पहचान के लिए भी ये व्यवस्था की गई कि एक केंद्रीय स्तर पर पात्रता परीक्षा या राज्य स्तर पर पात्रता परीक्षा आयोजित हो। आप जानते हैं कि सीबीएसई केंद्र स्तर पर CTET, C central teacher eligibility test, केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा का आयोजन प्रतिवर्ष करता है। साथ ही कई राज्य अपने राज्यों में राज्य स्तरीय टीईटी, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का आयोजन करते हैं। इनका प्रावधान इसलिए किया गया कि भले ही अध्यापकों ने प्रशिक्षण प्राप्त किया हो, वह प्रशिक्षण चाहे उन्होंने किसी सेवाकालीन प्रशिक्षण के रूप में लिया हो या सेवा पूर्व प्रशिक्षण के रूप में लिया हो, वो डिप्लोमा के रूप में लिया हो, सर्टिफिकेट के रूप में लिया हो या डिग्री के रूप में लिया हो, लेकिन क्या वो प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत भी वो शिक्षक बनने की पात्रता रखते हैं, ये सुनिश्चित करने के लिए इस तरह की परीक्षाओं की व्यवस्था की गई। देश में प्राथमिक विद्यालयों में दो प्रकार के शिक्षक कार्यरत हैं। एक तो वे शिक्षक जिन्होंने कोई ना कोई शिक्षक प्रशिक्षण लिया हुआ है और ऐसे शिक्षक भी हैं जिन्होंने कोई शिक्षक प्रशिक्षण नहीं लिया हुआ है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम में दोनों पक्षों पर ध्यान दिया गया, सेवा पूर्व प्रशिक्षण पर भी और सेवाकालीन प्रशिक्षण पर भी। और इसके लिए बहुत सारी संस्थाएँ राज्य स्तर पर एस सी आर टी हैं, डायट्स हैं, केंद्र स्तर पर इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय है और NIOS है, एन सी ई आर टी है और तमाम संस्थाएँ इस तरह के कार्यक्रम चलाती हैं जो सेवाकालीन प्रशिक्षण और सेवा पूर्व प्रशिक्षण की व्यवस्था करते हैं। चौथा महत्वपूर्ण मुद्दा है विद्यालयों में शिक्षकों की तैनाती। हम सब जानते हैं और अक्सर समाचार पत्रों में ऐसी खबरें पढ़ते भी हैं कि किसी एक स्थान पर एक भी अध्यापक नहीं है, अध्यापक विहीन विद्यालय हैं, कहीं एकल शिक्षक विद्यालय हैं और कहीं-कहीं विद्यार्थियों की संख्या कम है और अध्यापक बहुतायत में है। ऐसी विसंगतियां क्यों? तो शिक्षा के अधिकार अधिनियम में इस विसंगति को ध्यान में रखते हुए भी प्रावधान किए गए हैं। यदि आप शिक्षा का अधिकार अधिनियम पढ़ें और उसके परिशिष्टों पर जाएं तो उसके परिशिष्टों में ये स्पष्ट किया गया है कि छात्रों की कितनी संख्या पर कितने अध्यापक होने चाहिए। जैसे 30 छात्र पर एक अध्यापक होना चाहिए, 60 पर दो होना चाहिए, 90 पर तीन होना चाहिए, इस तरह से 200 पर कितना होना चाहिए। तो शिक्षकों की तैनाती अर्थात जो शिक्षक छात्र अनुपात है, जिसको पीटीआर रेशियो कहते हैं, उसको भी सुनिश्चित करने का काम शिक्षा के अधिकार अधिनियम में किया गया है। जब हम शिक्षकों की नियुक्ति और प्रबंधन से जुड़े मुद्दों पर बात कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि शिक्षाकर्मी और शिक्षा मित्र जैसी योजनाओं का पुनर्मूल्यांकन किया जाए, क्योंकि ये वैकल्पिक व्यवस्थाएं थीं, ये पूर्णकालिक व्यवस्थाएं नहीं थीं। ये व्यवस्थाएं तब की गई थीं जब सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत या डीपीईपी कार्यक्रम के अंतर्गत राज्यों में शिक्षकों की नियुक्ति की जानी थी, शिक्षकों की संख्या बढ़ानी थी, स्थानीय स्तर पर शिक्षक उपलब्ध नहीं थे, तब स्थानीय स्तर पर शिक्षित युवाओं को शिक्षकों की मदद के लिए नियुक्त करने का प्रावधान किया गया। इस पर बहुत सारे प्रश्न भी उठे, बहुत सारे विवाद भी हुए, बहुत सारे विवाद न्यायालयों तक भी पहुंचे, परंतु अब हमें इन योजनाओं के मूल्यांकन की आवश्यकता है कि क्या शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होने के बाद जब उसमें शिक्षकों के अनुपात को सुनिश्चित कर दिया गया है, पूर्णकालिक शिक्षकों की तैनाती की बात है, शिक्षकों के प्रशिक्षण की व्यवस्था है, प्रशिक्षित शिक्षकों के पात्रता परीक्षा की व्यवस्था है, तब हमें ऐसी योजनाओं की आवश्यकता है या नहीं, यह एक मूल्यांकन का विषय है और इस पर कार्य किए जाने की आवश्यकता है। ये एक बड़ी चुनौती है।
शिक्षकों के वेतन संबंधी मुद्दे, वेतन विसंगतियाँ, कई राज्यों में कुछ शिक्षकों को पूर्ण वेतन मिलता है और कुछ शिक्षकों को वेतन उनके मुकाबले कम मिलता है, तो ये विसंगतियाँ कैसे दूर होंगी? महिला शिक्षिकाओं की न्यूनतम 50 प्रतिशत भागीदारी कैसे सुनिश्चित होगी? ये सारे वो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिन पर हमें चिंता करने की आवश्यकता है और ये मुद्दे प्रबंधकीय दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। जब हम प्रबंधकीय दृष्टि से विद्यालय से जुड़े मुद्दों की बात करते हैं और ख़ासतौर पर प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में बात करते हैं, तब हमें विद्यालय प्रबंधन समिति की भूमिका को नहीं भूलना चाहिए। विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन कैसे किया गया, विद्यालय प्रबंधन समिति का संयोजन कैसा है, क्या ये ठीक वैसा ही है जैसा शिक्षा के अधिकार अधिनियम में बताया गया है? दूसरा मुद्दा है, जो विद्यालय प्रबंध समिति है उसको बहुत सारे कार्य सौंपे गए हैं जिसकी चर्चा अभी मैं करूंगा। उसके सदस्य क्या उन कार्यों को करने के लिए प्रशिक्षित हैं? यदि नहीं है तो विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्यों के प्रशिक्षण की क्या व्यवस्था है? ये एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। कई जगहों पर राज्य सरकारें आवधिक रूप से समय समय पर विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्यों के प्रशिक्षण की व्यवस्थाएं बीआरसी, सीआरसी और डाइट के माध्यम से करती हैं। हो सकता है कुछ जगह न हो रही हो, तो ये प्रत्येक सरकार की जिम्मेदारी है कि यदि प्रारंभिक शिक्षा की गुणवत्ता सुनिश्चित करनी है तो विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्यों के क्या कार्य हैं, उनकी क्या भूमिका है, इसमें उनका प्रशिक्षण अत्यंत आवश्यक है। तीसरा महत्वपूर्ण मुद्दा बाल अधिकारों के संरक्षण का है और ये प्रबंधन से जुड़ा मुद्दा है। विद्यालय प्रबंध समिति की इसमें बहुत बड़ी भूमिका है। विद्यालय प्रबंध समिति को अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना होगा और इसके साथ साथ स्थानीय निकाय व अन्य सरकारों के साथ समन्वय स्थापित करना होगा। इसीलिए यदि आप देखें तो शिक्षा के अधिकार अधिनियम में विद्यालय प्रबंध समिति की बहुत सारी भूमिकाएं स्पष्ट की गई हैं, जैसे विद्यालय की गतिविधियों और कार्यप्रणाली का अनुश्रवण अर्थात मॉनिटरिंग, विद्यालय विकास योजना का निर्माण, जो अनुदान प्राप्त हो रहे हैं उनके उपयोग की देखभाल, शिक्षकों की विद्यालय में उपस्थिति और उसमें निरंतरता है कि नहीं है, मध्याह्न भोजन योजना ठीक प्रकार चल रही है कि नहीं चल रही है, और उनके आसपास के क्षेत्र के, उनके गांव के सभी छः से चौदह वर्ष के बच्चे विद्यालय में नामांकित हैं अथवा नहीं हैं। इन सब मुद्दों पर ये वो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिन पर प्रबंधकीय दृष्टि से एक शिक्षक को भी चिंतन करने की आवश्यकता है, क्योंकि जब वो किसी प्राथमिक विद्यालय या प्रारंभिक विद्यालय में शिक्षण करे तो ये देख पाए कि क्या ये सारी व्यवस्थाएं ठीक प्रकार से कार्य कर रही हैं अथवा नहीं कर रही हैं। इसके साथ ही विद्यालय प्रबंध समिति के कुछ बड़ी भूमिकाएं हैं, जैसे बाल श्रम का उन्मूलन, समाज के सभी वर्गों की उचित भागीदारी, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों को समान अवसर, गरीबी उन्मूलन में सहायता करना और जिसकी मैंने पहले बात की, बाल अधिकारों का संरक्षण। मुझे आशा है कि संक्षेप में मैंने जिन प्रशासनिक और प्रबंधकीय मुद्दों की चर्चा की, वे मुद्दे आपको तर्कसंगत लगेंगे और एक प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्ति के तौर पर आप इन मुद्दों पर चिंतन करेंगे और इनका मूल्यांकन करेंगे कि किस प्रकार ये मुद्दे प्रारंभिक शिक्षा के गुणवत्ता सुनिश्चयन में अपनी भूमिका निभा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।